जैने दोस्वां जिमात्राव रिंकु सिंग की हालत के संजू समसन जैसी हो जाएगी ये सवाल इस समय सोशल मीडिया पर काफी जादा चल रहा है दरवसल एक समय था जब संजू समसन की परफॉर्मस काफी जादा बहतरी थी और जो संजू समसन के फैंस से उनका लगाता ये कहना था कि संजू समसन को इग्नोर किया जा रहा है हलागि संजू समसन को जब टीम इंडिया मौका मिला तब बार-बार मौके दिये जाने के बावजूद भी वो कई सारे मौकों पर फेल हुए तो ऐसे में वो एक बार फिर से टीम इंडिया की कैंसेडरेशन से बाहर हो गए लेकिन यहां पर रिंकू जो है जिस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं वो काफी जादा एक अलग अंदाज है कल के मैच में भी 60 से जादर अनोर बनाए है और जो संदाज में बनाए है वो सबी को पसंदाए है ऐसे में क्या यह सवाल वाकई में सही है कि रिंकू सिंग और संजी सामसन की हाला तेक जैसी होने वाली रिंकू सिंग के लिए 9 अपरेल 2023 की तारीक कई मायनों में बहुत बड़ी थी यह वही तारीक थी जब उन्होंने दो आईपेल 2023 के एक मैच में केके आर के लिए खेलते हुए गुजरात के यश दयाल के आखरी ओर में पाच चक के जड़ दिये थी आखरी वर में केकियार को जीतने के लिए 9 अपरेल चाहिए थे और रिंकू ने ये कर दिखा लिए इस तारीक के बाद क्रिकेट दुनिया के तमाम विश्लेशक क्रिकेट पंडित फैंस मानने लगे कि भारती क्रिकेट को एक नया सितारा मिल गया है उनके अंदर वो जज़बा भी दिखता है कि क्रीज पर तो हैं तो मैच को खत्म ही करके ले जाएंगे उनके बल्लेबाजी के बिना ही क्योंकि मैच जीत लिया दूसरे मैच में रिंको को बल्लेबाजी का मौका मिला जहां उन्होंने 21 बॉलों पर 38 रण की बरसाथ कर डा लिया और उनकी इस पारी में दो चौके और तीन चक्के शामिल थे रिंको सिंग को देखा जाए तो हाल फिलाल के कई मैचेज में उन्होंने टीम इंडिया के लिए फिनिशर की नई परिभाशा राच दिये वो अगता करीब 11 मैचों में 82 के हिल्दी एवरेज के साथ में 248 रन मना चुके हैं वही खास बात यह है कि इन 11 मैचों में से आठ बार रिंकों की मौजूदगी में टीम इंडिया जीती है रिंकों ने जीते हुए आठ मैचों में 60 के एवरेज से 180 रन मनाया साथ अफरिका के खिलाफ खेले गए 12 दिसम्मर को मैच में टीम इंडिया को वले हार मिली हो लेकिन रिंकों सिंग ने जता दिया कि वो मैच फिनिश करने के रादे से ही उताते हैं पावर प्ले के आखरी वर में जब भारत का स्कोर तीन विकेट पर 55 रन था तब रिंकों बले बाजी के लिए आए शुरुकिमार के साथ मिलकर वो टीम इंडिया के स्कोर को 19 ओर में 7 विकेट पर 180 रन तक ले कर गए और उसके बाद में बारिश आड़ी रिंकों ने 12 तरिकों हुए मैच में शांदार और जांदार वले बाजी करते हुए सिर्फ 49 बॉलों में 68 रनों की शांदार पारी खेली ये रिंकों का टीटिन टेन नैशनल में पहला अद्शदक था मैच में रिंकों ने एक ऐसा लंबा चक्का जड़ा जिसने मीडिया बॉक्स का शीशा तोड़ दिया ये चक्का देखकर फैंस भी दंग रहे गए क्योंकि उनका ये चक्का पारी के 19 वे ओवर की पांच भी बॉल पर आया था ये ओवर अफ्रिकी टीम के कफ्तान एडेन माकरम कर रहे थे मैच के बाद बिसीसियाई ने एक वीडियो जारी किया जहां शीशा तोड़ने को लेकर रिंकों सिंग ने सौरी भी का हाली में संपन्न होई औस्टेलिया के खिलाफ उठता है कि क्या रिंकों सिंग को टीम इंडिया में जगे वाकई में मिल पाई ये हम टी-टी-टी वर्ल्ड कप के लिहाज से बात कर रहे हैं तो देखिए रिंकों सिंग ने अपनी केपबिलिटी से ये बात तो जता ही दी है कि बहुत बड़ा डिफरेंस क्रियेट कर सकते हैं इसलिए वो मिल ओल्डरक में एक नैशनल चॉइस बन जाते हैं इसके बावजूद उनकी अगले साल विस्ट इंडीज और अमेरिका में होने वाले इसी तरह की पारिया खेलना जारी रखते हैं तो उनको बाहर बठाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा तो ऐसे में हर लिहाज से रिंकु सिंग के लिए बचे हुए मैचे जोर आई पील काफी ज़्यादे इंपोर्टेंट होने वाला मेरे सुनिफल आपने जाए हैं जाए भारत